हेलो दोस्तों, नमस्कार। दोस्तों आज बात करने वाले हैं सिर्फ और सिर्फ syrma SGS technology के बारे में। दोस्तों एक आउटलुक दे दूं कि मैं इनके बारे में क्या बात करने वाला हूं इस कंपनी के बारे में। सबसे जानेंगे इस कंपनी के बिजनेस मॉडल को, फिर समझेंगे इस कंपनी के पास कितना ऑर्डर बुक है, साथ में इस कंपनी के फंडामेंटल को भी जानने की कोशिश करेंगे, यानी लेटेस्ट न्यूज के साथ साथ फ्यूचर न्यूज भी जानने वाले हैं। इस कंपनी के बारे में मैं आपसे तब चर्चा किया था जब रेलवे से संबंधित न्यूज आई थी कि भाई इस कंपनी का नाम भी उन 27 कंपनियों में शामिल है जिनको कि रेलवे बोर्ड की तरफ से हार्डवेयर के लिए ऑर्डर मिलने वाला है। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं मैं आ गया हूँ कंपनी की वेबसाइट पे और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि कुछ चीज़ें यहाँ पे लिखी हुई है, लेकिन ये कंपनी क्या करती है उसके बारे में हम जानेंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं what we do, तो यहाँ पे आप पढ़ सकते हो इसके बारे में कि we are a technology focused engineering and design company, जो कि किसमें इंगेज है तो आप यहाँ पे पढ़ पाओगे कि इलेक्ट्रॉनिक्स मैन्युफैक्चरिंग सर्विस यानी EMS। In addition we provide custom R feed and magnetic product. यहाँ पे तो ये हो गया कि कंपनी क्या काम करती है। अब हम देखते हैं और कुछ चीज़ों के बारे में। अगर ये इंजीनियर एंड टेक्नोलॉ इंजीनियरिंग और टेक्नोलॉजी से संबंधित चीज़ें करती है तो इसमें क्या है, तो यहाँ पे आप देख सकते हो मैं आ गया हूँ इन चीज़ों पे। अब सबसे पहले आप शॉर्टकट में देखिए engineering and technology, PCB assembly और साथ में बॉक्स बिल्ड और टेस्टर डेवलपमेंट, ये इनके जो है कि मेन काम है। इनके बारे में कुछ चीज़ें जानेंगे जैसे कि इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी के बारे में। अगर हम इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी की बात कर लें तो यहाँ पे आप पढ़ पाएंगे कि ये design capability across hardware, software और फर्मवेयर में करते हैं। उसी के साथ provide to in provide end to end solution to take the product from design concepts and pilot builds. यहाँ पे आपने ये पढ़ लिया, यानी ये कंपनी हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर से संबंधित इंजीनियरिंग टेक्नोलॉजी क्या काम करती है। उसी के का साथ हम पीसीबी असेंबली के बारे में जानेंगे। पीसीबी असेंबलिंग क्या होता है दोस्तों, यहाँ पे आप देख सकते हो कि पीसीबी असेंबली में प्रिंटेड सर्किट बोर्ड, जिसे हम शॉर्टकट में पीसीबी कहते हैं, assembly from multiple manufacturing facility. यहाँ पे आप देख सकते हैं कि there are multiple Fuji S M T lines at our location. इनके पास ये सुविधाएं कई लोकेशन पे उपलब्ध हैं। और इसी के साथ आप पीसीबी जो प्रिंटेड सर्किट बोर्ड है इससे संबंधित एक और कंपनी है जिसके बारे में मैंने आपके साथ वीडियो बनाया था, उसके बारे में भी आप देख सकते हो, पढ़ सकते हो। अगर आप मेरे वीडियो देखते हो तो समझ गए होंगे कि मैं किस कंपनी के बारे में बात कर रहा हूँ। दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो कि बॉक्स बिल्ड की बात की जा रही है। ये कंपनी बॉक्स बिल्ड का भी काम करते हैं। यहाँ पे आप देख पाओगे कि electromechanical assembly and full system integration service including, यहाँ पे आप पढ़ सकते हो इंक्लूडिंग फर्मवेयर। दोस्तों यहाँ पे आप देखिए कि सॉफ्टवेयर लोडिंग साथ में वैलिडेशन टेस्टिंग के साथ कमर्शियल एंड कस्टम पैकेजिंग से संबंधित भी ये कंपनी काम करती है। उसी के साथ टेस्टर डेवलपमेंट में अगर हम देखने की कोशिश करें तो यहाँ पे आप पाएंगे कि टेस्टर डेवलपमेंट में यह कंपनी, एक मिनट रुक जाइए, ये company tester development service we design and assemble customized automatic test equipment, यानी जिसे कि हम शॉर्टकट में ए टी ई इक्विपमेंट कहते हैं, उस ए टी ई यानी एटॉमिक टेस्ट इक्विपमेंट कहते हैं, based on customer test requirement. Customer के हिसाब से ये चीज़ें प्रोवाइड करने की कोशिश करते हैं। यहाँ पे इन्होंने बताया है कि हम कहाँ कहाँ पे भारत में उपलब्ध हैं, तो यहाँ पे आप पढ़ सकते हो। और यहाँ पे आप देखिए कि we have 11 manufacturing facility, इसमें यहाँ पे बताने की कोशिश कर रहे हैं जैसे कि बड्डी के साथ साथ गुड़गांव और गाज़ियाबाद। उसी के साथ आप और भी चीज़ों के बारे में पढ़ सकते हो। और जो आप यहाँ पे लाल डॉट दिखाई दे रहा है वो सभी यहाँ पे मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी है। यहाँ पे तमिलनाडु, कर्नाटका, हरियाणा और हिमाचल प्रदेश शामिल है। उसी के साथ अगर हम बात कर लें कि ये किस इंडस्ट्री को सर्व करते हैं, तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि ये कंपनी जो है कि ऑटोमोबाइल, कंज्यूमर प्रोडक्ट के साथ साथ हेल्थ केयर, इंडस्ट्रियल एप्लीकेशन के साथ आईटी और रेलवे को भी सर्व करती है। तो यहाँ पे आपने देख लिया आईटी एंड रेलवेज, तो आपको अब, अब समझ में आ रहा होगा कि इस कंपनी को क्यों ऑर्डर दिया गया है रेलवे की तरफ से या फिर ऑर्डर मिलने वाला है। अगर हम सर्विस, सर्विसेज में देखें तो सर्विसेज की बात तो हमने कर ली, फैसिलिटी कहाँ कहाँ पे है ये भी मैंने आपको बता दिया। अब चलते हैं कि कंपनी के पास कितने का ऑर्डर बुक है, इसके बारे में बातचीत करेंगे। यहाँ पे सबसे छोटी चीज़ देख लीजिए दोस्तों, जैसे कि इसका मार्केट कैप है दस हज़ार अठहत्तर करोड़, पाँच सौ अड़सठ के प्राइस पे ट्रेड कर रही है और छः सौ पैंसठ का हाई है, दो सौ अड़तालीस का लो है।
स्टॉक का पी सेवेंटी फाइव है, इंडस्ट्री का पी भी सेवेंटी फाइव है, आर ओ सी और आर ओ ई भी इस कंपनी का अच्छा दिखाई पड़ रहा है क्योंकि डेट पॉइंट थ्री जीरो है, यानी नेग्लिजिबल है। और यहाँ पे देखिए कि फेस वैल्यू दस है और बुक वैल्यू अट्ठासी है और इंट्रिंसिक वैल्यू एक सौ साठ रुपये है। और यहाँ पे कैश इक्विवेलेंट भी है कंपनी के पास चौहत्तर करोड़ का, कोई भी शेयर प्लेज नहीं है यहाँ पे आप देख सकते हो। और पॉइंट जीरो सिक्स से प्रमोटर ने होल्डिंग घटाई है, उसी के साथ मामूली सा डिविडेंड भी आपको पे करती है। दोस्तों यहाँ पे आपको प्रोडक्ट पोर्टफोलियो में हम दिखाने की कोशिश करेंगे कि सबसे पहले तो हमने बात किया था कि पीसीबीए यानी प्रिंटेड सर्किट बोर्ड असेंबली, साथ में रेडियो फ्रिक्वेंसी आइडेंटिफिकेशन आरफिड मैंने आपको बताया था, वहाँ पे पढ़ा था, और साथ में इलेक्ट्रोमैग्नेटिक और इलेक्ट्रोमैकेनिकल पार्ट भी यह कंपनी बनाती है। साथ में मदरबोर्ड के साथ साथ memory product, DRAM modules, solid state and USB drive ये मेमोरी प्रोडक्ट में बनाती है। इनके मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी के बारे में मैं पहले ही आपसे बातचीत कर चुका हूँ। उसी के साथ आर एन डी कैपेबिलिटी के बारे में यहाँ पे बात की गई है, जो कि आप पॉज करके पढ़ सकते हो या फिर <clears throat> डायरेक्ट इसकी साइट पे आके पढ़ सकते हो। दोस्तों रेवेन्यू कहाँ कहाँ से जनरेट होता है, किसका डाटा उपलब्ध है। ऑटोमोटिव से पंद्रह परसेंट के करीब, कंज्यूमर से तेईस परसेंट के करीब और हेल्थ केयर से पंद्रह परसेंट, इंडस्ट्रियल से फोर्टी फोर परसेंट का रेवेन्यू जनरेट होता है। साथ में आईटी से भी रेवेन्यू जनरेट करती है टू पॉइंट थ्री वन और रेलवे से वन पॉइंट टू टू। दोस्तों जो रेलवे में कंट्रीब्यूशन है वो बढ़ने वाला है क्योंकि इस कंपनी को ऑर्डर हाथ में लगा है। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि रेलवे से कितना ऑर्डर मिलने वाला है इस कंपनी को ये तो पता नहीं, लेकिन ऑर्डर ज़रूर मिलेगा इतना तो तय है। आपने देखा कि डिक्सन टेक्नोलॉजी आज कितना भाग गया है और क्यों भागा है, क्योंकि जो डिजी लाइफ एक कंपनी थी उसकी वजह से उन्होंने ही डिक्सन के लिए ऑर्डर अप्लाई किया था और मिला भी। यहाँ पे आप देख सकते हैं तोया ऑटोमेशन का इन्होंने एक्विजिशन किया है दो, दो हज़ार चौदह में with three G communication private limited. दोस्तों यहाँ पे आप देख पाओगे कि जो अक्वायर्स एस जी एक्स टेक्निक्स, टेक्निक्स को जो है कि इन्होंने अक्वायर किया है कितने, कब, तो दो हज़ार इक्कीस में, अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस में। अब हम बात करते हैं दोस्तों कंपनी के ऑर्डर बुक के बारे में। कंपनी के पास अड़तीस सौ तीन हज़ार आठ सौ करोड़ का ऑर्डर बुक है और ये ऑर्डर बुक जो रेलवे से ऑर्डर मिला मिलेगा उसको छोड़कर है। तो जी हाँ दोस्तों, अड़तीस सौ करोड़ का ऑर्डर बुक है। साथ में इसका जो मार्केट कैप आप देख सकते हो दस हज़ार अठहत्तर करोड़ रुपए है। तो अड़तीस सौ करोड़ के ऑर्डर बुक में अगर हम बात कर लें तो जो ट्वेंटी परसेंट हिस्सा है वो एक्सपोर्ट करेगी कंपनी, यानी एक्सपोर्ट का ऑर्डर है। और साथ में अगर हम बता दें कि चालीस से पचास percent order book consumer business से संबंधित है।
दोस्तों कंपनी ने आईओटी पे साइन भी किया है, जिससे कि आने वाले समय में इसमें सिग्निफिकेंट ग्रोथ देखने को मिल सकती है। साथ में कंपनी बैकवर्ड इंटीग्रेशन भी कर रही है आउटसोर्स सेमीकंडक्टर असेंबली और उसके टेस्ट के लिए। साथ में रेवेन्यू गाइडेंस की अगर हम बात कर लें तो कंपनी जो है कि तीन हज़ार करोड़ जोहारी एक्विजिशन से करने वाली है। साथ में डिजाइन और इंजीनियरिंग की बात कर लें तो जैसा कि मैंने बता दिया, फ्यूचर आउटलुक की बात कर लेते हैं दोस्तों। दोस्तों फ्यूचर आउटलुक की बात कर लें तो कंपनी का जो फ्यू, फ्यूचर है काफ़ी अच्छा होने वाला है और कंपनी 2024-25 से काफ़ी अच्छा रेवेन्यू जनरेट करने वाली है, क्योंकि ये कंपनी विस्तार भी कर रही है। यहाँ पे हम इसके रिजल्ट को देखेंगे। यहाँ पे आप देखिए कंपनी का जो रिजल्ट है पीएनएल देखेंगे ईयरली आठ सौ बासठ करोड़ की सेल्स थी मार्च 20 में, अभी फ़िलहाल में 2000 करोड़ की है। टीटीएम आप देखिए 2500 करोड़ दिखाई पड़ रहा है। अगर हम बात कर लें नेट सॉरी सबसे पहले बात पर करेंगे ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन की, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं 16 परसेंट ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन घट के आधा हो गया है, आठ परसेंट। नेट प्रॉफिट बानवे करोड़ से घट के 123 करोड़ और टीटीएम की बात कर लें तो 136 करोड़ हो गया है। तो दोस्तों अगर हम बात करें कि ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन, तो ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन कंपनी का घट रहा है। यहाँ पे एक चीज़ ध्यान देने वाली है कि कंपनी के पास अदर इनकम भी आ रहा है, जिसे कि हम माइनस कर देंगे, इस इनकम को नहीं जोड़ेंगे। अगर हम बैलेंस शीट की बात कर लें तो कंपनी के पास तेरह सौ बानवे करोड़ का रिजर्व है। साथ में अगर हम बात करें कि बोरोइंग की, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं चार सौ छियासठ करोड़ की बोरोइंग है, जो कि कंपनी कभी भी चुकचा चुकता कर सकती है। और फिक्स्ड एसेट आठ सौ सत्तासी करोड़ का है और कंपनी लगातार तीन सालों से सी डब्ल्यू I P भी कर रही है। कैश फ्लो की बात करें तो तेरह करोड़ का कैश फ्लो भी दिखाई दे रहा है। उसी के साथ शेयर होल्डिंग पैटर्न पे चलेंगे दोस्तों। यहाँ पे आप देखिए प्रमोटर के पास सैंतालीस परसेंट की होल्डिंग है और एफ I I के पास टेन परसेंट, उसी के साथ डी I I के पास नाइन परसेंट और पब्लिक के पास तैंतीस परसेंट की होल्डिंग है। दोस्तों यहाँ पे पब्लिक में क्या कोई एच एन आई भी है, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जी हाँ, यहाँ पे एच एन आई भी हैं और इनके पास बीस परसेंट का स्टेक है, इक्कीस परसेंट का स्टेक है, यहाँ पे आप पढ़ सकते हो। और यानी जो पब्लिक हैं उनके पास उनके पास मात्र बारह और परसेंट का स्टेक है, क्योंकि और स्टेक बड़े निवेशकों के हाथ में है और ये लगातार इस शेयर में बने हुए हैं। कृष्णा कुमार पंत, रजनी रंजीत सिंगलोनिया, संजीव नारायण के साथ साथ इस कंपनी में ये तीनों लोग बने हुए हैं सेवन सेवन और six point two six percent के स्टेक के साथ। तो मैं अगर कह लूँ कि ये कंपनी कैसी है तो अगर हम एक बात में कहें तो ये कंपनी काफ़ी अच्छी दिखाई पड़ रही है और अगला डिक्सन टेक्नोलॉजी यह कंपनी बन सकती है, बस इतना मैं कहना चाहता हूँ, क्योंकि कंपनी अच्छी है और आगे भी काम अच्छी करती रहेगी। जो इसका बिजनेस मॉडल है उसी तरह का असेंबलिंग का काम करता है जिस तरह से डिक्सन टेक्नोलॉजी करता है। दोस्तों इसके पीयर ग्रुप में एक बार देखते हैं। इसके पीयर ग्रुप में आप भारत इलेक्ट्रॉन, हनीवेल ऑटोमेशन को देख सकते हो, लेकिन ये इस कंपनी का पीयर ग्रुप एक्चुअली में जो निकल के आ रहा है वो है डिक्सन टेक्नोलॉजी लिमिटेड। तो दोस्तों ये रहा ये syrma SGS technology limited के बारे में। आप चाहो तो अभी भी ये अच्छे वैल्यूएशन पे खड़ा है, अभी भी आप इसमें जगह बना।